हेलो बच्चों, आज हम स्टार्ट करेंगे दसवीं का भौतिक विज्ञान आंकिक प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। चैप्टर का नाम है विद्युत धारा का उष्मीय प्रभाव। तो मैंने सेकंड लेक्चर में, ये आपका थर्ड लेक्चर है आज का, तो मैंने सेकंड लेक्चर में सभी फार्मूलों को यहाँ पे लिख दिया था और आपको अच्छे समझा दिया था। चलिए मैं इसका एक बार आपको रिवाइज करा दे रहा हूँ। चालक में उत्पन्न ऊष्मा की माप के लिए मैंने कैपिटल एच के सभी फार्मूलों को यहाँ पे नोट कर लिया है। आप सभी फार्मूलों को एक बार यहाँ से देख लीजिए, जिससे कि न्यूमेरिकल को सॉल्व करने में आपको कोई भी दिक्कत ना आए। चलिए एक बार सभी फार्मूलों को आप रिवाइज कर लीजिए। ये उसके बाद विद्युत शक्ति का था P equal to W by T. तो आशा करता हूँ सभी फार्मूलों को आप देख चुके होंगे। चलिए हम क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं आज का। तो आज का हमारा ये पहला क्वेश्चन है, 42 वोल्ट तथा 2 एम्पियर के बल्ब से प्रति सेकंड कितने कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होगी। ये आप क्वेश्चन नंबर थ्री देख के मत घबराइए, क्योंकि मैंने question number one, question number two इसके पहले वाले लेक्चर में सॉल्व कर दिया है, उसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि 42 वोल्ट तथा 2 एम्पियर के बल्ब से प्रति सेकंड कितने कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होगी। अब यहाँ पे आपको 42 क्या दिया गया है, बल्ब का क्या दिया गया है, विभवांतर। इसको आप नोट करिए कि दिया है, यहाँ पे लिखिए दिया है, उसके बाद लिखिए बल्ब का विभवांतर, बल्ब का बल्ब का विभवांतर V is equal to कितना है, 42। मात्रक क्या होता है विभवांतर का, वोल्ट होता है। आपको दिया है बल्ब का विभवांतर और क्या दिया है, 2 एम्पियर के बल्ब से, अर्थात धारा का वैल्यू दिया गया है। धारा capital I is equal to क्या है, 2 एम्पियर को हम ए एम पी से व्यक्त करते हैं। बल्ब से प्रति सेकंड अर्थात समय small T is equal to कितना है, प्रति मतलब 1 और समय का मात्रक होता है सेकंड, कितने कैलोरी ऊष्मा उत्पन्न होगी। तो बल्ब से उत्पन्न ऊष्मा, यहां पे लिखिए बल्ब से उत्पन्न ऊष्मा capital H is equal to V पता है, आई पता है, टी बचा है, तो कैपिटल एच का हम कौन सा फार्मूला अप्लाई करेंगे, H is equal to V I T upon four point two, यहाँ पे होता है कैलोरी, इसका जो मात्रक होता है।
चलिए अब हम वी आई टी का वैल्यू रखते हैं। तो वी का वैल्यू क्या है, 42 इंटू में आई कितना है, 2 एम्पियर, समय कितना है 1 सेकंड, अपान में 42। अब देखिए बच्चों, मैं यहाँ से इस वाले पॉइंट को हटाऊंगा, जो 4.2 है तो पॉइंट को हटेगा तो ऊपर एक जीरो बढ़ जाएगा। अब ये कितना हो गया, 42 हो गया, और यहाँ भी 42 है, तो 42 से 42 क्या कर सकते हैं हम, कट कर सकते हैं। तो यह H is equal to two into ten या H is equal to twenty। अब मात्रक क्या हो जाएगा, कैलोरी, क्योंकि ऊष्मा है, ऊष्मा का मात्रक होता है कैलोरी। तो आपका कैपिटल एच कितना निकल गया, अर्थात बल्ब से उत्पन्न ऊष्मा का मान capital H is equal to twenty calorie. चलिए आज का हम सेकंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। यहाँ पे क्या है, एक चालक का रेजिस्टेंस 10 ओम है, ये ओम इसका मात्रक होता है किसका, प्रतिरोध का। चालक में 10 सेकंड में 15 एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, तो चालक में उत्पन्न ऊष्मा का मान क्या होगा। यहाँ भी आस आपसे ऊष्मा का वैल्यू ही पूछा जा रहा है। तो आपको क्या पता है, चालक का रेजिस्टेंस, अर्थात यहाँ पे लिखेंगे दिया है, दिया है मतलब चालक का प्रतिरोध, चालक का प्रतिरोध कैपिटल आर से इसको व्यक्त करते हैं। कितना दिया गया है, 10 ओम। देखिए ओम का सिंबल इस तरह से होता है, आप सिंबल का प्रयोग करिए, ज़्यादा बेटर रहेगा। और क्या दिया गया है, चालक में 10 सेकंड में, अर्थात समय दिया गया है, समय को स्मॉल टी से व्यक्त करते हैं, कितना दिया गया है, 10 सेकंड, सेकंड को कैपिटल एस से। और क्या है, 15 एम्पियर की धारा, अर्थात चालक में प्रवाहित धारा, यहाँ पे लिखिए चालक में प्रवाहित धारा कैपिटल आई का वैल्यू कितना है, 15 एम्पियर को हम ए एम पी से व्यक्त करेंगे। आपको आर पता है, आई पता है, टी पता है, और चालक में उत्पन्न ऊष्मा आपको ज्ञात करना है। चालक में, चालक में उत्पन्न ऊष्मा Capital H is equal to, यदि आपको आई पता हो, आर पता हो, टी बचा हो, तो हम यहाँ पे कौन सा फार्मूला अप्लाई करेंगे कैपिटल एच का, आई स्क्वायर आर टी। मैंने सभी फार्मूलों को इसके पहले आप सभी को रिवाइज करा दिया है, और अपान में 4.2। तो capital H is equal to I square R T upon में 4.2। चलिए इसका हम वैल्यू रखते हैं। यह capital H is equal to I के वैल्यू क्या है, 15 है, 15 की पावर 2 इंटू में क्या है, आर है, आर का वैल्यू क्या है, 10 है, आर का वैल्यू क्या है, 10 है, इंटू समय कितना है, 10 सेकंड, अपान में 4.2, क्या आ गया, 4.2। अब देखिए यह H is equal to 15 into fifteen into में 10 का 10 के साथ 100 अपान में 4.2। अब देखिए ये 4.2 है, यहाँ से एक पॉइंट हटेगा, ऊपर एक जीरो ऐड हो जाएगा। या इसी को हम h is equal to 15 into fifteen into ten की पावर कितने जीरो हैं, 1 2 3, इसको आप 10 की पावर 3 लिख सकते हैं, अपान में 42। अब आप इसको सॉल्व करेंगे। यहाँ पे जो 15 इंटू में 15 है, पहले सबसे पहले इसका मल्टीप्लाई करिए, फिर इसको 42 से भाग करिए। तो यहाँ पे देखिए क्या आ जाएगा, h is equal to five three five seven point one four और मात्रक होता है कैलोरी। तो आपका कैपिटल एच का जो वैल्यू निकलेगा वो होगा five three five seven point one four calorie. तो आप इसको स्वयं सॉल्व करिए, क्योंकि आप टेंथ क्लास में पहुंच गए हैं। पहले सो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन करिए, फिर इसको फोर्टी टू से भाग करिए, उसके बाद यहाँ टेन की पावर थ्री अर्थात वन थाउजेंड से उसको मल्टीप्लाई करिए तो आ जाएगा five three five seven point one four और मात्रक होता है कैलोरी। तो चलिए हम आज के थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो आज का हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या है, यदि किसी परिपथ में प्रवाहित धारा 10 एम्पियर है तथा परिपथ का प्रतिरोध 10 ओम है तो परिपथ की विद्युत शक्ति की गणना कीजिए। आपको इसमें विद्युत शक्ति की गणना करनी है। इसमें क्या दिया गया है, परिपथ में प्रवाहित धारा, पहले आप लिखेंगे दिया है परिपथ में प्रवाहित धारा capital I is equal to कितना है, टेन एम्पियर। तो यहाँ पे लिखेंगे टेन एम्पियर को आप ए एम पी से व्यक्त करेंगे। और क्या दिया गया है, परिपथ का रेजिस्टेंस। चलिए इसको हम लिखते हैं, परिपथ में परिपथ का प्रतिरोध capital R is equal to क्या है, टेन ओम है। ओम को हम सिंबल से व्यक्त करेंगे। आपसे पूछा क्या जा रहा है, परिपथ की विद्युत शक्ति, परिपथ की विद्युत शक्ति। तो यहाँ पे जो परिपथ की विद्युत शक्ति का फार्मूला अप्लाई करेंगे, P is equal to V, P is equal to V I होता है और V is equal to I R, तो आई स्क्वायर आर अप्लाई करेंगे। क्यों का अप्लाई करेंगे, क्योंकि यहाँ पे आई और आर का वैल्यू हमें पता है। तो यह P is equal to I का वैल्यू क्या है, टेन है, इसकी पावर टू इंटू में कैपिटल आर का वैल्यू है टेन, या P is equal to ten की पावर टू हंड्रेड इंटू में टेन। देखिए यहाँ पे कितने जीरो हैं, वन टू थ्री। इसको आप क्या लिख सकते हैं, या तो आप टेन की पावर थ्री लिखिए या फिर वन लिख के थ्री टाइम्स जीरो, क्योंकि यह शक्ति है, शक्ति का मात्रक होता है वाट। क्या होता है, वाट। तो परिपथ की विद्युत शक्ति पी इक्वल टू कितना आ गया, वन थाउजेंड वाट। चलिए आज का हम अगला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये यूनिटों की संख्या से एक टाइप का क्वेश्चन है। एक विद्युत मोटर की सामर्थ्य, चाहे सामर्थ्य कहो चाहे शक्ति कहो, पी से ही व्यक्त किया जाएगा। एक विद्युत मोटर की सामर्थ्य पांच किलोवाट है। इसे प्रतिदिन दस घंटे की दर से तीस दिनों तक प्रयोग में लाने के लिए कितने यूनिट ऊर्जा व्यय होगी? तो आपको यहाँ पे यूनिटों की व्यय ऊर्जा ज्ञात करनी है। आपको दिया क्या गया है, विद्युत मोटर की सामर्थ्य। तो यहाँ पे आप लिखिए विद्युत मोटर की विद्युत मोटर की सामर्थ्य P equal to five kilowatt. इसको आप वाट में चेंज करेंगे तो एक किलो में टेन की पावर थ्री वाट होता है। तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव इंटू में टेन की पावर थ्री वाट। ये आपका किसका वैल्यू है, पी का। और क्या दिया गया है, समय दिया है दस घंटे और दिन क्या है, तीस दिन। तो समय लिखिए, समय टी बराबर समय स्मॉल टी बराबर दस घंटे। और क्या दिया गया है? दिन दिया गया है, दिन। दिन इज इक्वल टू कितना है? तीस दिन। तीस दिनों तक प्रयोग में लाने के लिए। आपसे पूछा क्या जा रहा है? यूनिटों की संख्या। हम जानते हैं, लिखेंगे हम जानते हैं, क्या जानते हैं? यूनिटों की संख्या। हम जानते हैं यूनिटों की संख्या, इसका फार्मूला क्या होता है बताइए? वाट गुणे घंटा गुणे दिन बटे एक हजार। वाट गुणे घंटा गुणे दिन अपॉन में एक हजार। ये इसका क्या होता है? फार्मूला होता है। यूनिटों की संख्या बराबर वाट गुणे घंटा गुणे दिन बटे एक हजार। चलिए इसका वैल्यू लिखते हैं। अर्थात वाट कितना है? फाइव इंटू टेन की पावर थ्री। कितने घंटे हैं? दस घंटे। दिन कितना है? तीस। अपॉन में क्या है? एक हजार। देखिए बच्चों, ये टेन की पावर थ्री है, इसको आप वन थाउजेंड भी लिख सकते हैं। तो ये टेन की पावर थ्री से टेन की पावर थ्री कैंसिल, इसको आप टेन की पावर थ्री भी बना सकते हैं क्योंकि यहाँ पे थ्री टाइम्स जीरो है। अब यहाँ पे क्या बचा? टेन का फाइव के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिफ्टी इंटू में थर्टी आ जाएगा। इसका आप मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? फिफ्टीन डबल जीरो, और मात्रा क्या हो जाएगा? यूनिट। तो जो यूनिटों की संख्या होगी वह होगा कितना? डेढ़ हजार यूनिट। यूनिट इसका क्या है? मात्रक है। अतः डेढ़ हजार यूनिट विद्युत ऊर्जा व्यय होगी। आप यहाँ पे लिखिए, अतः डेढ़ हजार यूनिट विद्युत ऊर्जा व्यय होगी। तो बच्चों, इस लेक्चर को यहीं पे समाप्त करेंगे। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लीजिए। Thanks for watching this video. Have a great day.